Hello friends, welcome back to my YouTube channel Teach Info Smart में आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे स्मार्ट जीके जनरल नॉलेज पढ़ेंगे। जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं वही क्वेश्चन मैं आपको लेकर के आ रहा हूँ। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं, तो ध्यान से पढ़िएगा, आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है। यदि आप वीडियो अभी देख रहे हैं तो आप वीडियो को फुल स्क्रीन पर देखिएगा, जिससे कि आपको अच्छा विजुअल मिल सके। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ का आपको फ़ायदा मिलता रहे। शुरुआत करते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन देखेंगे। देखिए लिखा हुआ है, जिम्नास्टिक खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो आठ खिलाड़ी होते हैं। मंडल आयोग का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्यासी में मंडल आयोग का गठन हुआ था। आगे लिखा हुआ, गंगा नदी का अन्य नाम क्या है? भागीरथी है। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को किसने लिखा है? तो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को लिखा है कार्ल मार्क्स ने। लिखा हुआ है, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? अल बरूनी ने पुराण का अध्ययन सबसे पहले किया था। लिखा हुआ है, प्रजातंत्र जनता का जनता के लिए तथा जनता के द्वारा शासन है, किसने कहा था ऐसा? तो ऐसा कहा है अब्राहम लिंकन ने। क्या कहा है? तो दोबारा से ध्यान से फिर से देखिएगा। जनता, देखिए देखिए दोबारा से देखिएगा, प्रजातंत्र जनता का जनता के लिए तथा जनता के द्वारा शासन है, किसने कहा था? तो अब्राहम लिंकन ने कहा था। आगे देखिए लिखा हुआ है, भारत में सबसे भयानक अकाल 1943 में 1943 में कहाँ पड़ा था? बंगाल में पड़ा था ये। आगे लिखा हुआ है, मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष सलीमुल्लाह खां थे। भारत में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे में, 1993 में हुई थी। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को मनाया जाता है। आगे लिखा हुआ है, राज्यसभा धन विधेयक को अपने पास कितने दिनों तक रख सकता है, अर्थात रोक सकता है? तो रख सकता है चौदह दिनों तक, फोर्टीन डेज तक। लिखा हुआ है, वर्णांधता रोगी को कौन सा रंग पहचानने की क्षमता नहीं होती है? तो लाल एवं हरा रंग जो है पहचानने की क्षमता नहीं होती है। लिखा हुआ है, किस गैस को छोड़कर अन्य सभी गैसें वायुमंडल में पाई जाती हैं? तो रेडॉन गैस जो है वो पाई जाती है। ठीक है, सॉरी, यहाँ पर ध्यान देखिए दोबारा से देखिए, सभी गैसें हैं, केवल जो है रेडॉन गैस जो है वो वायुमंडल में नहीं पाई जाती। इस क्वेश्चन के कहने का आशय ये है। लिखा हुआ है, अकबर ने मजहर की घोषणा कब की थी? तो पंद्रह सौ उन्यासी में मजहर की घोषणा किया था अकबर ने। झंडा गीत की रचना किसने की थी? श्यामलाल गुप्ता ने किया था। लिखा हुआ स्तूप के शीर्ष भाग को क्या कहते हैं? इरमी कहा जाता है। पुस्तक गाइड के लेखक कौन है? तो ये आर के नारायण है। लिखा हुआ गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? झींगा उत्पादन से है।
बिहार विभूति के रूप में किसे जाना जाता है? डॉक्टर अनुग्रह नारायण को जाना जाता है। कनाडा देश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी है। कनाडा में भी हॉकी है, ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय खेल। ध्वनि तरंगे कौन सी तरंगे होती हैं? तो ये अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है। ठीक है, आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, लिखा हुआ है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के समाधि स्थल को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है महाप्रयाण घाट। लिखा हुआ है अमेरिकी गृह युद्ध की समाप्ति कब हुई थी? तो ये 26 मई 1865 को हुई थी। लिखा हुआ है मुद्रास्फीति की माप किसके द्वारा की जाती है? थोक मूल्य सूचकांक द्वारा मुद्रास्फीति की माप की जाती है। मनुष्य का जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है? तो होमोसेपियंस है, ध्यान रखिएगा होमोसेपियंस है। चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? जियाटो को माना जाता है चित्रकला का जनक। कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? 1907 में हुआ था। ठीक है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? 1905 में। और फिर उसके बाद में यूनाइट कब कर दिया गया था, अर्थात बंगाल के विभाजन को फिर से कब जो है ख़त्म कर दिया गया था? तो 1911 ईस्वी में होर्डिंग के समय में ख़त्म कर दिया गया था। कैंसर का अध्ययन क्या कहलाता है? ओंकोलॉजी कहलाता है। लिखा हुआ है विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये जिनेवा में है। आगे लिखा हुआ है सी I S F की स्थापना कब हुई थी? तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी, ध्यान रखिएगा 1969 में हुई थी सी I S F की स्थापना। कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है? शक संवत पर आधारित है। लिखा हुआ नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा, स्टार मार्क करिए इसको। लिखा हुआ राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो उपरा जो है उपराष्ट्रपति होता है राज्यसभा का सभापति। लिखा हुआ है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? मेरठ से शुरू हुआ था ये। लिखा हुआ विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो विजयनगर जो है साम्राज्य के संस्थापक हरिहर एवं बुक्का थे। मालगुड़ी डेज के लेखक कौन है? आर के नारायण हैं। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो ये 1942 में शुरू हुआ था, 8 अगस्त 1942 को। The God of small things पुस्तक के लेखिका कौन है? अरुंधति रॉय हैं ये। आगे लिखा हुआ है लो जो है लोकसभा के दो अधिवेशनों के बीच का अंतर कितना होता है? तो लोकसभा के दो अधिवेशन के बीच का जो अंतर है वो छः माह का होता है, सिक्स मंथ का। भारत के मुख्य भूमि के तटीय भाग की कुल लंबाई कितनी है? तो इकसठ सौ किलोमीटर है। वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? <clears throat> सॉरी कितनी है? तो ग्यारह मूल कर्तव्य हैं। अठारह सौ सत्तावन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये एस एन सेन है। अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का गठन कब किया गया था? तो ध्यान रखिएगा 2 सितंबर 1946 को अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का गठन किया गया था। कपाट, कपाट को बोला जाता है लोक कार्यक्रम और ग्रामीण प्रौद्योगिकी विकास परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये दिल्ली में है।
आगे लिखा हुआ है एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क है तो बॉक्साइड है। आगे देखिएगा लिखा हुआ है हुमायूं राजगद्दी पर कब बैठा था? 1530 ईस्वी में हुमायूं राजगद्दी पर बैठा था। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर है लगा लीजिएगा, ठीक है, तो आगम कहते हैं जैन साहित्य को। सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? बुध ग्रह है। आगे देखिएगा राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित किया गया था? 2005 में पारित किया गया था। हिटलर की आत्मकथा मीन कैंप का शाब्दिक अर्थ क्या है? मेरा संघर्ष है। आगे लिखा हुआ है सर्वप्रथम स्वतंत्रता प्राप्त करने वाला अफ्रीकी देश कौन सा है? घाना है। रबड़ उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? तो रबड़ उत्पादन में केरल है सबसे आगे, ठीक है। आगे लिखा हुआ है संयुक्त राज्य के चार्टर में कितने अनुच्छेद हैं, कितने आर्टिकल हैं? तो ये हैं 111 आर्टिकल। विश्व का सबसे प्राचीन राजतंत्र किसका है? तो जापान का है। तो बस दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपने एंजॉय किया होगा और वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दीजिए मुझे इस वीडियो में इजाज़त, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।